हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज की चर्चा है आपके मंथली राशिफल के विषय में, और ये मंथली राशिफल कहें या मासिक राशिफल एक ही बात है, लेकिन ये मंथली राशिफल है किस माह का, किस महीने का? तो ये है जुलाई 2024 का। साथियों, आज इस जुलाई 2024 के मंथली राशिफल के द्वारा हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो आप कन्या लगन राशि के जातक हैं, यानी कि जिनका विर्गो असेंडेंट बनता है, उनका जुलाई 2024 कैसा रहने वाला है, अलग-अलग क्षेत्रों में किस-किस प्रकार के रिजल्ट्स आपको मिलने की संभावना ज़्यादा बनती है। दूसरी बात कि अगर कुछ क्षेत्रों में आपको कुछ नेगेटिव रिजल्ट्स मिलने की भी बात आती है, मान लीजिए चर्चा के दौरान सामने, तो फिर हम उसके अंत में आपको कुछ आसान और अचूक उपाय भी जरूर देते हैं। अगर उन उपायों को आप पूरी श्रद्धा भाव से करेंगे तो निश्चित रूप से आपको कुछ बेहतर और अच्छे और उत्तम परिणामों की प्राप्ति भी अवश्य होगी। बहुत लोग ऐसा कहते हैं कि आपने जो उपाय बताए गुरुजी वो हमने किए लेकिन उसका परिणाम नहीं मिला। प्रिय साथियों, मैं बताना चाहूँगा, ये मैजिक नहीं है, ये कोई जादू नहीं है। हम जितने भी उपाय बताया करते हैं कोई टोटके या तंत्र विद्या के द्वारा नहीं बताते हैं, हम वैदिक उपाय दिया करते हैं। वैदिक उपायों का मतलब सीधे-सीधे भगवान की पूजा। अब भगवान को पूजा जब करते हैं हम लोग तो भगवान को पूरे निस्वार्थ भाव से हमें पूजा करनी चाहिए। हमें उनसे किसी बात का एक तरीके से लालच नहीं रखना चाहिए, स्वार्थ के साथ हमें पूजा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो भी पूजा हमारे शास्त्र कहते हैं कि जो भी पूजा हम निस्वार्थ भाव से करते हैं उसके ही अच्छे परिणामों की प्राप्ति हमेशा होती है। और जो स्वार्थ भावना से पूजा या भक्ति की जाती है उसका कभी हमको अच्छा फल प्राप्त नहीं होता है या उसका कोई फल प्राप्त ही नहीं होता है। तो इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये वैदिक उपाय हैं, इनको करने में पूरी श्रद्धा भाव होना चाहिए और निस्वार्थ भाव से आपको करना है, पूरे डेडिकेशन के साथ। ये भूल जाना है कि हम किसी इसको उपाय के तौर पे कर रहे हैं, नहीं, हम इसको प्रभु के वंदना कर रहे हैं और प्रभु की वंदना हम दिल से कर रहे हैं और ये दिल से निकल रही है। ऐसा मान करके, ऐसा सोच के साथ आप करिए तो देखिए आपको निश्चित रूप से अच्छे परिणामों की प्राप्ति अवश्य होगी। भगवान के साथ कोई बिजनेस डील नहीं कर रहे हैं हम, कोई व्यापारिक डील नहीं कर रहे हैं, समझौता नहीं कर रहे हैं कि साहब हमने आपका इतना पूजा कर लिया और आपने हमें कोई फल ही नहीं दिया, ये क्या बात हुई? ऐसा नहीं होता है। तो साथियों, ये बात थोड़ा समझने की है यहाँ पर। तो प्रिय साथियों, जैसा मैंने कहा कि कन्या लगन राशि के जातकों के विषय में बात करेंगे और जानेंगे, देखिए ग्रहों के अधीन सारा संसार है, हम और आप कोई भी बचा नहीं है। तो ग्रहों की स्थिति अगर अच्छी होती है तो अच्छे परिणामों की प्राप्ति होती है, और ग्रहों की स्थिति कमज़ोर होती है या अशुभ स्थिति होती है तो उसके ही अनुसार हमको परिणाम प्राप्त होते हैं। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं कि इस जुलाई 2024 में आप कन्या लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनकी ग्रहों की स्थिति कैसी रहने वाली है। लेकिन आपकी सुविधा के लिए ठीक हमारे पीछे स्क्रीन पर एक चार्ट डिस्प्ले हमने करवाया हुआ है। ये चार्ट आप कन्या लगन राशि के ही जातकों का है। इस चार्ट में हमने ग्रहों की स्थिति को बहुत ही स्पष्ट रूप से दर्शाया है, जिसमें कि प्रत्येक ग्रह, जो भी ग्रह हैं, कौन सी राशि में है, किस भाव में बैठे हैं, किस ग्रह के साथ उनका संबंध बना हुआ है या अकेले बैठे हैं। लेकिन साथियों, ये तो स्थिति हमने क्लियर कर दी। इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे भी ग्रह हैं कि जो अपना राशि का परिवर्तन करेंगे, एक राशि से निकल करके दूसरी राशि में जाएंगे, और ये नेचुरल फेनोमेना है, ये होता ही है। प्रत्येक माह कुछ ना कुछ ग्रह अपना राशि का परिवर्तन करते ही हैं। तो ये सारी जानकारी आपको बहुत ही संक्षेप में हम देने जा रहे हैं। इसके उपरांत करेंगे चर्चा आपके साथ आपके अपने मंथली राशिफल को लेके। तो आइए साथियों जान लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सूर्य की। सूर्य अभी दशम भाव में बैठे हैं, जहां पर तीन नंबर लिखा है, मिथुन राशि है ये बुध की, और वहां पर सूर्य बैठे हैं। और ये सूर्य 16 तारीख तक यहाँ बैठे रहेंगे, जुलाई तक, एक जुलाई से लेकर 16 जुलाई को ये अपना राशि परिवर्तन करेंगे और यहाँ से निकल करके ही अपनी मित्र राशि कर्क में प्रवेश करेंगे, जहाँ चार नंबर लिखा है, जहाँ पर पहले से ही आप बुध और शुक्र को बैठा देख रहे हैं, वहाँ पर सूर्य भी प्रवेश करेंगे सोलह जुलाई को, और माह के अंत तक ये वहाँ बने रहेंगे एकादश भाव में। बात कर लेते हैं मंगल की। मंगल ग्रह अभी आप जहाँ पर एक नंबर लिखा है, ये मेष राशि है, उनकी अपनी राशि है और अपनी घर में अपनी राशि में अष्टम भाव एट्थ हाउस में बने हुए हैं। लेकिन ये भी 12 जुलाई तक ही यहाँ रहेंगे। 12 जुलाई को ये भी अपना राशि परिवर्तन करेंगे और मार्गी और उदित अवस्था में यहाँ से निकल करके ये कहाँ जाएंगे, नवम भाव, भाग्य भाव में जाएंगे, जहाँ पर दो नंबर लिखा है वृषभ राशि, अपनी सम राशि में, जहाँ पर पहले से ही गुरु बृहस्पति को बैठा हुआ आप देख रहे हैं। तो इनके वो परम मित्र हैं, तो बृहस्पति के साथ इनका संबंध बनेगा। 12 जुलाई से लेकर माह के अंत तक दोनों मित्र ग्रह एक साथ बैठेंगे। बहुत अच्छा राजयोग का निर्माण यहाँ पर इनके द्वारा हो जाएगा। तो प्रिय साथियों, आगे की बात करते हैं मंगल के बाद बुध की। तो बुध जो है अभी अपनी शत्रु राशि कर्क में बैठे हैं, इलेवेंथ हाउस में अपने मित्र शुक्र के साथ, लेकिन ये 19 जुलाई तक यहाँ रहेंगे। 1 जुलाई से 19 जुलाई को ये अपनी इस राशि से निकलेंगे, शत्रु राशि से, और अपनी मित्र राशि सिंह में इनका प्रवेश होगा द्वादश भाव में, जहाँ पर 5 नंबर लिखा है। और ये जब वहाँ जाएंगे तो मार्गी और उदित अवस्था में अच्छी पोजीशन में जा रहे हैं, अपने मित्र के भी घर में जा रहे हैं, और ये फिर वहाँ पूरे महीने रहेंगे 19 जुलाई से बुध। आगे बात करते हैं शुक्र की। शुक्र जो है अभी जहां पर आप बैठा हुआ देख रहे हैं अपनी शत्रु राशि कर्क में, इलेवेंथ हाउस में, ये यहाँ पर 6 जुलाई को आएंगे। दरअसल 1 जुलाई से 6 जुलाई तक ये सूर्य के साथ रहेंगे मिथुन राशि में, जहां पर तीन नंबर लिखा है दशम भाव में। तो एक हफ्ते ये वहां रहेंगे और 6 जुलाई को ये वहां से निकल करके फिर आएंगे अपनी शत्रु राशि कर्क में अपने मित्र ग्रह बुध के साथ। और जब ये यहाँ पर आएंगे तो मार्गी और अस्त अवस्था में आएंगे, लेकिन 7 जुलाई को ये पश्चिम में उदित हो जाएंगे। तो फिर ये मार्गी और उदित अवस्था में 7 जुलाई से लेके और 31 जुलाई तक एकादश भाव में अपनी शत्रु राशि कर्क में बने रहेंगे। इनका अपने मित्र ग्रह बुध के साथ संबंध रहेगा 19 जुलाई तक, और यहाँ पर सूर्य भी आ जाएंगे 16 तारीख को, सोलह, 16 जुलाई को, जैसा मैं बता चुका हूँ, उनके साथ इनका संबंध बनेगा महीने की 31 जुलाई तक। तो ये स्थिति रहने वाली है। और 31 जुलाई को ये फिर अपना राशि परिवर्तन करेंगे शुक्र, और यहाँ से निकल करके ये अपनी शत्रु राशि कर्क से निकल के अपनी शत्रु राशि सिंह में उनका प्रवेश होगा, जहाँ पर 5 नंबर लिखा हुआ है, जहाँ पर पहले से ही बुध ग्रह मौजूद होंगे। तो उनके साथ ये संबंध बनाएंगे 31 जुलाई से द्वादश भाव में। अब बात करेंगे केतु की। केतु जो है लगन भाव में बैठे अपनी समराशि कन्या में पूरे महीने इसी प्रकार बने रहेंगे। बात करेंगे राहु की, तो राहु भी सेवेंथ हाउस में अपनी समराशि मीन में बने हुए हैं बृहस्पति के घर में, और वो भी इसी प्रकार बने रहेंगे। अंत में बात करेंगे शनि ग्रह की। शनि ग्रह जो है अपनी स्वयं की राशि कुंभ में, जहाँ पर 11 नंबर लिखा है, छठे भाव में बैठे हुए हैं, वक्री और उदित अवस्था में। जी हाँ, उल्टी चाल इनकी बनी हुई है, तो ये उल्टी चाल चल रहे हैं और ये इसी राशि में बने रहेंगे पूरे महीने, उल्टी चाल चलते रहेंगे और उदित भी रहेंगे, अस्त नहीं रहेंगे। प्रिय साथियों, ये स्थिति थी ग्रहों की, जिससे अभी हमने आपको संक्षेप में अवगत करा दिया। अब आपके साथ करेंगे चर्चा कन्या लगन राशि के जातकों के मंथली राशिफल के विषय में। सबसे पहले बात करेंगे जो आपका प्रोफेशन है, कन्या लगन राशि के जातकों का प्रोफेशन की बात बताना चाहूंगा मैं प्रिय साथियों के 1 तारीख से 16 तारीख तक का जो समय है जुलाई का, ये आपके उन्नति का समय है, या फिर ये कहा जाए कि आपका बोलबाला रहेगा अपने कार्य क्षेत्र में। बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति आप कर रहे हैं इस ड्यूरेशन में। और यदि आपको कोई अभी तक प्रमोशन नहीं हुआ है तो इस बात की बहुत प्रबल संभावना है कि सूर्यदेव आपको कुछ अच्छी पोजीशन पर बैठा के जाएं, क्योंकि 16 तारीख तक वो रहेंगे यहाँ, जैसा मैं कह चुका हूँ, और 16 को वो यहाँ से निकलेंगे। तो प्रिय साथियों, 16 तारीख तक आपकी पोजीशन को काफ़ी अच्छा और मजबूत बना के रखेंगे और आपको उन्नति भी हो, आपकी पोजीशन बढ़े, इस बात के भी बहुत अच्छे सूर्यदेव के द्वारा संकेत यहाँ पर मिल रहे हैं। 16 तारीख के बाद क्या होना है? 16 तारीख के बाद से मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको दूर दराज की यात्राएं करनी पड़ सकती हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी लाभकारी रहने वाली हैं। ये भी मैं आपसे बताना चाहूँगा। तो साथियों, दूर दराज की यात्रा करने से भी आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी, आपको हर तरीके से वो यात्रा सुखद रहेगी।
और आपका कार्य भी अच्छे ढंग से आप करते रहेंगे और सफलता आपको मिलती रहेगी अपने कार्यों में। तो मैं कह सकते हैं कि पूरा माह अच्छा ही जाने वाला है आपके अपने प्रोफेशन को लेके, करियर को लेके। कोई ऐसी समस्या यहाँ पर हमें दिखाई नहीं पड़ती। आगे बात करते हैं आपकी अर्निंग्स को लेके, आपकी सुख सुविधाओं को लेके। जहाँ तक अर्निंग्स का प्रश्न है प्रिय साथियों, बताना चाहूँगा अर्निंग्स आपकी काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं पूरे महीने ही, पूरे महीने। तो अर्निंग्स को लेकर के मुझे यहाँ कोई दिक्कत नज़र नहीं आती। और दूसरा मैं आपको बता दूं कि 19 जुलाई से लेके और माह के अंत तक थोड़े धन के खर्च में अधिकता रहेगी, तो उसको हो सके तो नियंत्रण में रखें, जहाँ तक जितना हो सके आपके लिए अच्छा रहेगा अगर खर्चों को नियंत्रण में रखेंगे। विशेष रूप से 19 जुलाई से लेकर माह के अंत तक कुछ खर्च की अधिकता का योग बना हुआ है। प्रिय साथियों, मैं बात करूंगा अब आपसे <clears throat> सुख सुविधाओं की। सुख सुविधाएं थोड़ा सा उनसे आप वंचित रह सकते हैं, उनका लाभ लेने से वंचित। मैं ये नहीं कह रहा कि आपके लिए सुख सुविधाएं उपलब्ध नहीं रहेंगी, उपलब्ध भी होंगी तो भी आप उनका पूर्णतया लाभ लेने से वंचित रहेंगे, क्योंकि आपका जो फोकस है अपने कार्यों पर, अपने करियर पर कुछ अधिक रहने वाला है। तो इसलिए सुख सुविधाओं का लाभ कौन लोग लेते हैं? सुख सुविधाओं का लाभ तो वही ले पाता है कि जिसके पास कोई ज़्यादा विशेष काम ना हो, भाग दौड़ी ना हो और सब कुछ बैठे बैठाए हो रहा हो, तो इसलिए वो तो ले सकते हैं। लेकिन आपके केस में तो हमने कहा कि यात्राएं भी हैं दूर दराज की, उनका भी योग बना हुआ है। तो मतलब कार्यों में कुछ व्यस्तता अधिक होने के कारण भी आप सुख सुविधाओं का लाभ लेने से वंचित रह सकते हैं। आगे बात करेंगे आपकी प्रेम संबंधों की, कि प्रेम संबंध कैसे रहेंगे। देखिए, रोमांटिक तो आप बहुत रहेंगे, पूरी तरह से रोमांस आपके अंदर रहने वाला है। मैं आपको बता दूं विशेष रूप से 6 जुलाई से और 31 जुलाई तक पूरी तरह से, और बुद्धि का भी पूरा भरपूर उपयोग करेंगे आप साथियों अपने रोमांस में, जिसके साथ आपका संबंध बना हुआ है, एक तरीके से लव अफेयर कह लें या लिव इन रिलेशनशिप कह लें, तो वहाँ पर भी आप अपनी बुद्धि का भी पूरा उपयोग करेंगे और अपने रोमांस का भी पूरा एंजॉय करेंगे, रोमांस को उस अपने मित्र के साथ। प्रिय साथियों, अच्छा संबंध रहने वाला है, पूरे महीने रहने वाला है और आप एंजॉय भी कर रहे हैं, इसमें भी कोई शक नहीं, मित्र का भी आपको पूरा सहयोग मिल रहा है। आगे बात करते हैं कि जो वैवाहिक संबंध है आप कन्या लगन राशि के जातकों के, वो कैसे रहने वाले हैं। तो जो आपके वैवाहिक संबंध हैं उनमें थोड़ी वैवाहिक सुखों में कमी के संकेत यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ। लेकिन प्रिय साथियों, ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा कोई तनातनी या कोई बहुत ज़्यादा तनाव, थोड़ा बहुत जैसा कहते हैं कहा सुनी वाली चीज़ें वो चलती रहेंगी। अब वो ना चलें या उनमें कमी आए, उसके लिए उपाय आपको अंत में ज़रूर देंगे हम, उन उपायों को कीजिएगा, आपको उसका लाभ मिलेगा।
अब आगे बात करते हैं कि भाई पारिवारिक संबंध कैसे रहेंगे। तो पारिवारिक संबंध जो है प्रिय साथियों, बताना चाहूँगा कि सामान्य से मध्यम ही रहेंगे पूरे महीने। थोड़ी बहुत बीच में कहासुनी भी हो सकती है, थोड़ा बहुत एक तरीके से टेंशन भी हो सकती है, लेकिन फिर बीच में पता चला कि चीज़ें नॉर्मल हो गई, सब कुछ ठीक हो गया, ऐसा चलता रहेगा। मतलब मिले जुले संबंध बने रहेंगे, मिले जुले परिणाम प्राप्त होंगे आपके अपने पारिवारिक संबंधों को लेके। प्रिय साथियों, लेकिन आपके घर के बड़े बुजुर्ग जो हैं उनका 1 जुलाई से 12 जुलाई तक भरपूर उनका आशीर्वाद, प्यार और सहयोग आपको मिलेगा। कोई बड़ी बात नहीं है, कोई ताज्जुब नहीं होगा, कोई सरप्राइज नहीं है कि अगर उनकी तरफ से कोई आपको कुछ धन के रूप में या प्रॉपर्टी के रूप में आपको कुछ गिफ्ट के तौर पे उनकी ओर से आपको प्राप्त हो जाए। 12 जुलाई तक इसका योग बना हुआ है। आगे बात करते हैं कि आपके कार्यों में भाग्य का कितना सहयोग रहेगा। भाग्य का भी पूरा सहयोग आपको मिलने वाला है, मिलता रहेगा। और 12 जुलाई से लेकर महीने के अंत तक आप बहुत एनर्जेटिक रहने वाले हैं और मेहनत और परिश्रम के दम पर आप सारी चीज़ों को एक तरीके से अपने नियंत्रण में करने की क्षमता रखते हैं। कार्य आपके हाथ से बाहर नहीं जाने वाले। जो भी कार्य आपको मिल जाएगा समझ लीजिए कि वो तो आप पूरा करके ही पीछे हटेंगे, आसानी से पीछे नहीं हटेंगे और उसमें सफलता भी प्राप्त करेंगे। तो परिश्रम आपका पूरा बना रहेगा, पराक्रम आपका कमी नहीं रहेगी किसी भी तरीके की। प्रिय साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि एजुकेशन को लेकर के कैसा रहेगा। प्रिय साथियों, एजुकेशन का ऐसा है कि जितना मेहनत करेंगे उसके हिसाब से आपको उसके फ्रूटफुल रिजल्ट्स अवश्य मिलेंगे। मेहनत कम करेंगे तो कम परिणाम अच्छे प्राप्त होंगे, अधिक मेहनत करेंगे तो अधिक अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी। कुछ इस प्रकार का सही कुछ योग ग्रहों के द्वारा यहाँ पर बना हुआ है छात्रों के लिए। लेकिन मैं आपको इतना बता दूं कि जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं वे जो छात्र हैं वो मेहनत तो उनको भी करने की आवश्यकता रहेगी, लेकिन उनके परिणाम कुछ ज़्यादा बेहतर आने की संभावना यहाँ पर बन रही है अगर मेहनत करते हैं तो। तो प्रिय साथियों, आगे बात करते हैं संतान की ओर से। संतान की ओर से भी माता पिता को मिले जुले परिणामों की प्राप्ति होगी। कुछ परिणाम बहुत अच्छे प्राप्त होंगे, कुछ परिणामों में थोड़ी निराशा भी हाथ लग सकती है। स्वास्थ्य कैसा रहेगा? स्वास्थ्य भी मैं साथियों बताना चाहूँगा कि स्वास्थ्य आपका जो है वो मिला जुला ही रहने वाला है। तो स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ा ध्यान रखिएगा, अच्छा रहेगा। कभी 19 कभी 21 ये चलता रहेगा पूरे महीने, तो इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। प्रिय साथियों, उपाय आप क्या कीजिएगा? सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँ, क्योंकि आपकी धर्म में अच्छी खासी रुचि रहने वाली है, धर्म में आस्था रहेगी, तो आप एक तो गणपति जी की पूजा नियमित रूप से करें। ओम गंग गणपतये नमः, इस मंत्र का एक माला जाप जरूर कर लिया करें।
ये आपके लिए बहुत आवश्यक है। और दूसरा उपाय आपने क्या करना है, दूसरा उपाय आपने करना है दुर्गा सप्त श्लोकी का पाठ। उसमें सिर्फ सात श्लोक होते हैं, आपने वो नियमित रूप से करना है। दुर्गा सप्त श्लोकी, उसका पाठ आप जरूर करें। और प्रिय साथियों, अगर आप सुख सुविधाओं का भरपूर आनंद लेना चाहते हैं तो बृहस्पति के दिन केले के वृक्ष की पूजा भी जरूर कर लिया करें, तो उससे आपके सुख सुविधाओं का लाभ आप बेहतर तरीके से प्राप्त कर सकेंगे। तो प्रिय साथियों, ये थे वो उपाय आप कन्या लगन राशियों के जातकों के लिए। अगर आप करते हैं तो निश्चित रूप से आपको अच्छे परिणामों की प्राप्ति होने जा रही है। तो प्रिय साथियों, ये था आप कन्या लगन राशि के जातकों का मंथली राशिफल जुलाई 2024 का। अगर आपको ये चर्चा पसंद आई है, जैसा कि हम आशा करते हैं कि पसंद आएगी, तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में यदि आप इस वीडियो को दूसरे लोगों में शेयर करेंगे तो वो लोग भी आसानी से इसका लाभ ले सकेंगे। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे बनते हैं एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर, वे सभी आसानी से समय रहते विद नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें, तो फिर आपको करना है बेल आइकन को प्रेस। जी हाँ साथियों, इसी के साथ अपने इस कार्यक्रम का समापन करेंगे और अपनी वाणी को देंगे विराम और अपने आप सभी प्रिय दर्शकगणों से, अपने प्रिय व्यूअर्स से लेंगे इजाज़त। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।